विश्व के इतिहास में भारत 23 अगस्त को एक नया इतिहास लिखने जा रहा है, जब भारत का चंद्रयान-3 चाँद पर उस जगह उतरेगा जहाँ पर आज तक विश्व का कोई भी चंद्रयान नहीं उतर पाया है। किस तरह से ये पूरा लैंडिंग होगा, क्या-क्या प्रक्रिया है और भारत के लिए ये गौरव का क्षण क्यों है, बात करते हैं। हमारे साथ अमरपाल जी हैं, क्षेत्रीय वैज्ञानिक हैं और लगातार इस चाँद के मूवमेंट पर, चंद्रयान के मूवमेंट पर नजर बनाए हुए हैं। अ, अमरपाल जी, सबसे पहले हमारे दर्शकों को आप ये बताएँ कि ये भारत के लिए, विश्व के लिए महत्वपूर्ण पल क्यों है, क्योंकि इसके पहले भी चाँद पे तमाम चंद्रयान गए हैं, ये क्यों इस बार नया माना जा रहा है और पहली बार माना जा रहा है?
हाँ, दरअसल है क्या, पहले तो आपको ये समझना होगा कि चंद्रयान है क्या। ये तीन मॉड्यूलों में मिलकर के बनाया। प्रोपल्सन मॉड्यूल जो था, जिसने अब तक चंद्रमा तक इसकी यात्रा साथ साथ की, उसने जो है वहाँ पर छोड़ दिया। अब उसके बाद में इसका जो लैंडर है वो रोवर जो है उसके अंदर प्रज्ञान नाम का, उसे लेकर के अब आगे की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। और आज जो रात्रि में है लगभग एक बजे करीब में इसने जो है डिऑर्बिटिंग की है, डिबूस्टिंग की गई है। तो उसके माध्यम से अब जो फिलहाल इस समय चंद्रमा की कक्षा में जो घूम रहा है वो लगभग 25 बाई 134 किलोमीटर की जो ऑर्बिट है, एलिप्टिकल ऑर्बिट, उसमें घूम रहा है। और अब ये धीरे धीरे वहाँ पर जो है इसके साथ में जो लेज़र रिफ्लेक्टोमीटर्स लगे हुए हैं, तो उन लेजर्स को फायर करके बार बार उन लेजर्स को चंद्रमा की जो धरती है, सरफेस है, लिगोरिथ है, उस पर डालेगा। और उसके बाद में उसका जो तस्वीरें वहाँ से लिए जाएँगे, उसके बाद में उसकी जो पिक्सल्स क्वालिटी आएगी उनमें देखेगा कि कितना चेंजेज आ रहा है, कितना मूवमेंट आ रहा है। उसको मेजर करने के बाद में धीरे धीरे करके सेंसर्स हमें ये आभास कराएँगे उसको, जो कंप्यूटर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसको, कि यहाँ पर उतरने लायक है या नहीं है। अभी जो है वो धीरे धीरे करके उतरने की प्रक्रिया जो है वो दिनों दिन दिनों दिन अगले जो है तेईस तारीख के लिए वहाँ पर जो पाँच बज के पैंतालीस मिनट का टाइम जो इसरो ने डिसाइड किया है, उस पर जाकर के सफल लैंडिंग करने की पूरी योजना है। ये है चंद्रयान थ्री।
साउथ पोल जो बताया जा रहा है कि साउथ पोल पे पहली बार कोई चंद्रयान उतरेगा, क्या इसके पहले विश्व में कहीं पे किसी, अ, देश ने कोई चंद्रयान नहीं उतारा साउथ पोल पे?
बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। है क्या दरअसल साउथ पोल जो है वो वहाँ पर जैसे पृथ्वी पर चौदह दिन होते हैं, तो वहाँ पर यहाँ मान लीजिए यहाँ के जो चौदह दिन वहाँ पर जैसे पखवाड़ा होता है पंद्रह पंद्रह दिन का, तो चौदह से पंद्रह दिन का टाइम ही यहाँ पर मिल पाता है चंद्रमा पर किसी मिशन को साउथ पोल पर कराने पर। तो चौदह दिन वहाँ पर जो है उजाला रहता है और चौदह दिन वहाँ पर यूँ कह सकते हैं अंधेरा रहता है। तो ये चौदह दिन का टाइम जो है वो यूँ सेलेक्ट किया गया है इसरो के द्वारा कि वहाँ पर तेईस तारीख को सुबह होना शुरू होगी। अभी जो आपको चंद्रमा की फेजेस यहाँ से दिखाई दे रही हैं वो अभी बहुत हल्की फेजेस दिखाई दे रही है, लेकिन वहाँ पर जो दिन साउथ पोल पर जो दिन होना शुरू होगा वो चौदह अब जो दिन का दिन होगा, चौदह दिन तक वहाँ लाइट रहेगी, वो तेईस तारीख के लिए होना शुरू होगा। और तभी हम लोगों ने ऐसा टाइम डिसाइड किया है कि जैसे ही दिन होना शुरू हो तो लगातार पूरे चौदह दिन हमें मिल सके। और वहाँ पर जो है, जहाँ तक बात साउथ पोल की होती है, वो बड़ा क्रिटिकल कंडीशन हो जाती है साउथ पोल पर उतरना, चूंकि वहाँ पर जो है पिछले साढ़े चार अरब साल पहले से जब से सोलर सिस्टम का निर्माण हुआ है, यानी यूँ कहें मून का निर्माण हुआ है, तब से लेकर के वहाँ पर जो है लगातार सूर्य की रोशनी पड़ती रहती है। तो पड़ने के कारण वहाँ की जो क्रस्ट है, वहाँ की जो पपड़ी है, यानी यूँ कह सकते हैं वहाँ की जो धरातल है, उसमें जो आपके सन बीम है, सूर्य की जो किरणें हैं, वो लगातार पड़ने के कारण उसमें जो है हीलियम थ्री जैसे एलिमेंट्स, तो बहुत सारे एलिमेंट्स जो है बन गए हैं वहाँ पर। तो जैसे वहाँ देखेगा कि मैग्नीशियम है, एल्युमिनियम है, कॉपर है, जो है एफी लोहा है, तो ये तमाम तत्व, या फिर हो सकता है कि वहाँ पर अपार मात्रा में पानी के भंडार भी हों साउथ पोल पर, चूँकि वहाँ पर अभी तक कोई भी मिशन जो है पूरी दुनिया का नहीं हुआ है। जिस जगह पर हम लोग उतरने जा रहे हैं, यानी इंडिया का चंद्रयान-3 उतरने जा रहा है, वहाँ पर अब तक किसी ने मिशन कराने की जद्दोजहद नहीं की है। तमाम मिशन जो हुए हैं, जैसे कि चंद्रमा पर चेंगी थ्री हुआ आपके चाइना का, तो चाइना ने जो है वो डार्क साइड पर, जो फार साइड है, डार्क साइड है, वहाँ पर मिशन कराए थे। प्रॉपर जो वहाँ का जो सरफेस है वहाँ पर मिशन नहीं कराए थे। जैसे जो आप लोग यहाँ से आज देखेंगे या फिर आगे आने वाले समय में तेईस तारीख के लिए देखेंगे पाँच बज के पैंतालीस मिनट पर, तो बड़ा क्रिटिकल होने के साथ साथ वहाँ पर उतारना अब देखे जाएगा कि धीरे धीरे करके जो ऑर्बिटिंग डीऑर्बिटिंग की जा रही है, उससे धीरे धीरे करके ये जो है पच्चीस किलोमीटर दूरी पर है अभी, जो पच्चीस बाई एक सौ चौंतीस में है। अब वहाँ से जैसे जैसे उसको पिक्चराइजेशन किया जाएगा, धीरे धीरे करके उसके डेटा को अचीव करके ऑनबोर्ड कंप्यूटर्स जो लैंडर पर लगे हुए हैं वो धीरे धीरे करके अब सतह की तरफ लैंड करने की कोशिश करेंगे। और ये क्रिटिकल मिशन है और इसमें इस पर इसरो हंड्रेड परसेंट सफल होगा, मुझे ये उम्मीद है।
क्रिटिकल है मिशन, लेकिन आपको लगता है कि इस बार मिशन जो है इम्पॉसिबल नहीं पॉसिबल होने जा रहा है भारत के वैज्ञानिकों के द्वारा?
पॉसिबल होगा पॉसिबल होगा। और ये जैसा कि हम जानते हैं कि ये भारत का पहला ऐसा विश्व का मिशन है कि जो हम दक्षिणी ध्रुव पे उतर रहे हैं चंद्रमा का, और ये एक भेजा गया वैज्ञानिक रीत्या है जो चाँद का अध्ययन करेगा और चाँद के अध्ययन पे ये देखेगा कि हम कहाँ उतरें और कैसे उतरें, और उतरने के बाद तमाम प्रकार की उसमें गैसें, उनके मिट्टी और क्या-क्या हम उसमें पाए जाएंगे, चौदह दिन तक बताएगा। चौदह दिन के अध्ययन के बाद ये हमारा जब ये चाँद दूर होगा सूर्य से, अंधेरा छाएगा, तो आप जानते हैं कि वहाँ एनर्जी के लिए सोलर पैनल लगाए गए हैं और सोलर पैनल बंद हो जाएंगे। फिर ये आशा किया जा रहा है कि फिर चौदह दिन बाद ये प्रक्रिया शुरू हो।
यानी कि एक बड़े रहस्य से पर्दा उठ सकता है, जिस चीज की कल्पना अभी तक की जा रही है चांद को लेकर के, आपको लगता है कि ये चंद्रयान-3 उस कल्पना को साकार करने जा रहा है?
बिल्कुल बिल्कुल करेगा। और ये नई बात नहीं है भारत के लिए, हमने इसके पहले भी ऐसे ऐसे मिशन किए हैं जिसके लिए आज तक दुनिया ने जद्दोजहद नहीं कर पाया है। मिशन मार्स जो हमने बहुत ही कम बजट में तैयार करके भारत को एक अंतरिम एक बहुत ही बड़ा सफल मिशन किया था, जिसको भारत के जो स्पेस एजेंसी इसरो है वो बहुत ही ऊंचाइयों तक लेके गया था। उसी तरह से ये जो चंद्रयान थ्री है साउथ पोल पर एक्चुअली एकदम जाएगा और सॉफ्ट लैंडिंग होगा। और साथ ही साथ जो इसके पहले चंद्रयान टू जो लास्ट स्टेज में हम लोग फेल हुए थे, वैसे तो फेल नाम की कोई एस्ट्रोनॉमी चीज़ होती नहीं है, हम नई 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 सीखते रहते हैं, उससे भी ये कनेक्शन और कनेक्ट करने की कोशिश करेगा।
सर, कितना उम्मीद है इस बार भारत से, और भारत का ये चंद्रयान-3 सफल होता है तो विश्व में कितनी बड़ी धाक भारत की बनने जा रही है, इसरो की बनने जा रही है?
मतलब वो तो धाक तो बनेगी ही हमारी, लेकिन हमको हंड्रेड परसेंट लग रहा है कि इस बार चंद्रयान थ्री सफल होगा। पिछले बार ही हम लोग नाइन्टी फाइव परसेंट तक लगभग क्लियर हो गया था, लास्ट स्टेज में गड़बड़ हुआ। बाकी क्योंकि अग्रणी देशों की श्रेणी में हमारा इंडिया आ जाएगा, इससे बड़ी खुशी क्या होती है।
खुशी है। सर, आप भी आ, लगातार इस चीज को देख रहे हैं, चैनलों पे, पेपरों में, हर जगह आ रहा है चंद्रयान-3 को लेकर के, कितनी उत्सुकता है कि चांद कब जो है इस चंद्रयान-3 को एक्सेप्ट करेगा अपने धरती पर?
बहुत बहुत अधिक उत्सुकता है और जान के बहुत खुशी होती है कि हम भारत हमारा भारत भी इसी क्षेत्र में अग्रणी हो रहा है और हम लोग बहुत इंतज़ार कर रहे हैं बेसब्री से इस चीज़ का और उम्मीद है कि हम सफलतापूर्वक उसको स्थापित कर पाएँगे।
तो लोग काफी खुश हैं, वैज्ञानिक काफी खुश हैं और सीधे तौर पर सबका मानना है कि इस बार भारत जिस तरह से चंद्रयान-3 को लेकर के आशान्वित है, वो सारी आशाएं इस बार पूरी होने जा रही है। 23 तारीख वो दिन है जब इतिहास रचा जाएगा, चांद पे पहली बार कोई चंद्रयान साउथ पोल पे लैंड होने जा रहा है और ये जो चंद्रयान-3 है इस बार चांद के उन तमाम रहस्यों से पर्दा उठाएगा जो अब तक काफी ढके हैं, काफी जिसके बारे में लोगों को पता नहीं है, वैज्ञानिकों को पता नहीं है। निश्चित रूप से भारत का मिशन इस बार एक नया इतिहास लिखने जा रहा है। दीपक श्रीवास्तव, हिंदी खबर, गोरखपुर।